हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने माइक चैनल पर। मैं हूं कमलेश। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे Excel के एक और नए फंक्शन के बारे में, वो है TEXTAFTER Function. तो TEXTAFTER Function जैसे कि आपको नेम से ही पता चल रहा है कि ये क्या करता है कि कोई अगर टेक्स्ट ऑलरेडी हमारे पास पड़ा हुआ है, उसके बाद का जो टेक्स्ट है उसको ये हमें सेग्रीगेट करके दे देता है। अब कैसे ये काम करता है उसको समझाने से पहले, अगर आपको TEXTAFTER Function नहीं पता है तो उस केस में आप क्या करते होंगे, या तो आप टेक्स्ट लेफ्ट फंक्शन यूज़ करते होंगे या आप यहाँ पर जैसे कि टेक्स्ट टू कॉलम से इसको आप सेग्रीगेट करते होंगे। लेकिन आपको जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर आपको दिखाऊँ कि अगर आपको ये फंक्शन नहीं पता होगा तो उस केस में आप क्या करते होंगे कि इसको स्प्लिट टेक्स्ट टू कॉलम करते होंगे इस तरह से। तो यहाँ पर आप जब आते होंगे तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन बहुत सारे दिखते हैं, लाइक यहाँ स्पेस वाला ऑप्शन है, तो इसको आप यूज करते होंगे, तब जाके आपको ये इस तरह से यहाँ सेग्रीगेट करके देगा। मैं आपको एग्जांपल करके यहाँ पर दिखा देता हूँ। मैंने अप्लाई किया तो देखिए यहाँ पर इस तरह से सेग्रीगेट हो गया है। But this is the very long process. तो हमें इसको कैसे इसको शॉर्ट करना है तो हम सीखेंगे इस TEXTAFTER Function के थ्रू। तो इसको मैं फिर से अंडू कर देता हूँ ताकि मैं आपको इसको आसानी से फिर से समझा सकूँ। जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि TEXTAFTER Function का भी सेम यही वर्क होता है, लेकिन इसका सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होता है कि यहाँ पर चाहे स्टार्टिंग का आपका नेम कितना भी करेक्टर का हो, कितने भी डिजिट का हो, तो ये आपको जो है लास्ट का जो नेम है वो सेग्रीगेट करके दे देगा। तो नॉर्मली क्या होता है कि जब हमारे पास डेटा कुछ इस तरह से होता है नेम में या किसी सेल्स पर्सन या कुछ भी हो सकता है टेक्स्ट में, तो वहाँ पर हमें क्या है कि लेफ्ट फंक्शन में जब हम यूज करते हैं Excel में तो उसमें हमें क्या है कई तरह की वहाँ पर कंडीशन देनी पड़ती है। लेकिन TEXTAFTER जो है बहुत ही पावरफुल फंक्शन है। चलिए इसको हम सीखते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अभी हमारे पास जो डेटा है स्टूडेंट का वो है विद स्पेस के साथ। तो यहाँ पर मैं आपको पहले बताऊंगा कि अगर स्पेस के साथ अगर आपके पास कोई स्टूडेंट नेम का डेटा है या कोई टैक्स है या सेल्स पर्सन नेम है तो उसको आप कैसे सेग्रीगेट करेंगे। तो चलिए सीखते हैं इसको। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं टाइप करूँगा is equal to text after. तो जब आप इसको क्लिक करेंगे तो अगर आपको इस फंक्शन के बारे में अगर पूरा डिटेल जानना है तो इस तरह से आप सब पढ़ सकते हैं कि इसका बेसिक यूज क्या है और ये किस लिए यूज होता है। तो यहाँ पर जैसे पूछ रहा है कि टेक्स्ट से डेलीमीटर, दैट मीन्स कि जिस टेक्स्ट में से आपको उसको सेग्रीगेट करना है, तो उसके लिए हमें कौन सा यहाँ किसको सेग्रीगेट करना है, इस टेक्स्ट में से। तो इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर अब यहाँ पर क्योंकि हमें स्पेस के साथ इसको सेग्रीगेट करना है तो उस केस में हम यहाँ पर स्पेस वाला यहाँ पर ऑप्शन यूज करेंगे डबल कोट के हिसाब से। तो ये हमने यहाँ कर दिया है। तो ये क्या है कि टेक्स्ट केस में आपको इसको ऐसे रखना है। तो अभी क्या होगा, मैं इसको अब ब्रैकेट क्लोज करता हूँ और इंटर प्रेस कर देता हूँ। तो ये देखिए मैंने जैसे इसको यूज किया तो आपने देखा कि ये जो यहाँ पर जो लास्ट वाला जो टेक्स्ट था वो ऑलरेडी यहाँ सेग्रीगेट हो गया है। तो देखा ना आपने कितना सिंपल और आसान फंक्शन है। तो यहाँ पर चाहे आपका शुरू का जो टेक्स्ट कितना भी बड़ा हो या उसका कोई भी करेक्टर कितना भी साइज़ उसका ज़्यादा हो, तो उस केस में भी हमें उसका लास्ट का जो करेक्टर है वो हमें निकाल के यहाँ पर दे देता है। तो एक तो मैंने आपको बताया कि अगर आपके पास टेक्स्ट में डेटा अगर इस तरह से है तो उसको आप कैसे यहाँ पर सेग्रीगेट कर सकते हैं। दूसरा मैं आपको बताता हूँ तरीका कि अगर आपके पास कॉमा में अगर डेटा है, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर अगर मनीष कॉमा इस तरह से अगर डेटा यहाँ कर लेते हैं हम इसको, मैं आपको यहाँ पर इसको दो तीन एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा कि कैसे आप इसको यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अभी यहाँ क्या है कि बीच में स्पेस के पहले मैं यहाँ पर इसको कॉमा से भी इसको मैं यहाँ ऐड कर लेता हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ कॉमा बीच में ऐड कर दिया। अब इसको हम कॉमा से कैसे सेपरेट करेंगे इसको भी हम सीखते हैं। तो यहाँ पर हम फिर वही TEXTAFTER सेलेक्ट कर लिया हमें, जिस टेक्स्ट को भी हमें यहाँ पर सेपरेट करना है। तो यहाँ पर अब हमें यहाँ क्या करना पड़ेगा, इस डबल कोट के साथ हमें यहाँ पर कॉमा को यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि हमें कॉमा से इसको सेग्रीगेट करना है और इसको हम क्लोज कर देंगे। तो देखिए सेग्रीगेट हो गया है इस तरह से। दूसरा तरीका मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ हर चीज़, ताकि ये कभी भी क्या होता है ना, टेक्स्ट में हमारे पास इस तरह से डेटा आता है तो उसको आप कैसे यहाँ सेग्रीगेट कर सकते हैं। एक तरीका ये था। दूसरा, अगर इस तरह से अगर आपके पास डेटा आता है कुछ, तो उसको आप कैसे यहाँ सेग्रीगेट करेंगे इसको भी हम सीखते हैं। क्योंकि डेटा क्या होता है हमारे पास कई फॉर्मेट में आता है, तो कुछ मैं बताता हूँ बेसिक जो ज़्यादा यानी कि हमें फेस करनी पड़ती है प्रॉब्लम Excel में, तो उसको आप कैसे यहाँ पर रिजॉल्व कर सकते हैं इस पावरफुल फंक्शन के थ्रू। तो यहाँ मैं पहले इस सबको यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ इस तरह से। तो ये मैंने सारे यहाँ पर ऐड कर लिए। अब इसके थ्रू हम इसको कैसे सेग्रीगेट करेंगे वो हमें यहाँ सीखते हैं। तो यहाँ पर हम सिंपल इस TEXTAFTER दिस, तो ये तो रहेगा ही आपका, क्योंकि ये हमारा डबल कोट है। तो इसके लिए हम ये वाला साइन यूज करेंगे, फिर ये वाला, और इसको हम यहाँ पर क्लोज करेंगे। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर ये सेग्रीगेट हो गया है। तो ये मैंने आपको बताया तीन एग्जाम्पल के थ्रू कि एक्चुअली TEXTAFTER Function जो है Excel में कैसे काम करता है और इसका हम Excel में यूज क्यों करते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स, ताकि आपको इस तरह के नए नए वीडियो डेली देखने को मिल सके। Thank you.